सर्वमान्य मतानुसार रीति मुक्त कवि रहे हैं पांच, उनके बारे में ही। तो ये पांचों ही नाम बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं, इनको आपको जरूर याद रखना है देखना, और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये वाला जो आपका टॉपिक है रीति मुक्त में। सबसे पहले घनानंद, बोधा, ठाकुर, आलम, द्विजदेव, ये पांच नाम हैं। इन्हीं पांच नामों को आपको याद रखना है और इसमें एक भी नाम को आप मिस नहीं कर सकते। है यहाँ पर रीति मुक्त कवि और उनका काव्य बिल्कुल सामान्य सा चीज है, है ना। तो यहाँ पर आलम है, देखिए इनकी रचनाएं रखी गई हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन रखा गया है, सीधा सा मतलब आपको एक तरफ याद रखना है इनके बारे में। आलम की माधवनल कामकंदला, जिसके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं जब हम सूफी प्रेमाख्यानक काव्य के बारे में पढ़ रहे थे। तो यहाँ पर आपको सिंपली ये याद रखना है कि रीति मुक्त काव्यधारा का एक कवि ऐसा भी रहा जिसने सूफी प्रेमाख्यानक काव्य भी रचा है। तो ये रहेंगे माधवानल कामकंदला के रचयिता आलम कवि, इसको आपने याद रखना है। इसके साथ साथ इनकी जो अन्य रचना रही ये थी श्याम स्नेही, सुदामा चरित और आलम केली। इनकी जो इंपॉर्टेंट आती है दूसरे नंबर पर उसकी आलम केली, आलम कवि की रचना याद रखना है देखना। बीच की जो है इतनी ज्यादा जरूरी नहीं है क्योंकि इसी शीर्षक से जो है अन्य लेखकों ने भी Hindi sahitya में लिखा है, इसलिए इन रचनाओं की महत्वता उतनी ज्यादा नहीं है जितनी आलम केली की रचना रही है। और इसी आलम केली में जो इनकी प्रेमिका रही है ना, शेख रंगरेजिन, उसने भी अपने कुछ सवैये जो है इसमें रखे हैं। ये चीज भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। हालांकि इसके बारे में आगे विस्तार से देखेंगे, ये एक सामान्य से चीजें हैं कि इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं, हमारे काम के लिए जो है वो कौन सी हैं। तो यहाँ पर काम की जो है वो है माधवानल कामकंदला एंड दूसरा है आलम केली, यही नाम याद रखने हैं आपको इनसे। तीसरे नंबर पर आता है, दूसरे नंबर पर आता है घनानंद। ठीक है, घनानंद वियोगवेली इश्कलता सबसे जरूरी है यहाँ पर, इश्कलता एंड विरह लीला, ये दो रचनाएं बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी वियोगवेली को पढ़ना होगा तो ठीक है, नहीं पढ़ना है तो कोई काम बात नहीं। आपको घनानंद की रचनाओं से संबंधित जो ज्यादातर प्रश्न बन सकता है ये ये दो ही रचनाएं हैं, बाकी रचनाओं से आपको प्रश्न जो है वो नहीं बनता है, ये भी ध्यान रख लेना है। इसके अलावा यहाँ पर आता है बोधा। बोधा से आपको इनकी दोनों रचनाएं याद रख लेनी है। देखना इन्होंने अनुसरण किया एक तरीके से, वैसे अनुसरण इन्होंने नहीं किया है, इन्होंने अपनी रचनाओं के नाम रखे हैं, लेकिन आपको अपने माइंड में ये चीज बिठानी है कि जिस तरीके से घनानंद आए ठीक वैसा ही कहीं ना कहीं इन्होंने भी लिखा। ठीक है, घनानंद ने क्या लिखा देखिए, इन्होंने थी इश्क लता, लेकिन इन्होंने कर दी इश्क नामा। ऊपर थी विरह लीला, इन्होंने कर दी विरह की वारिश। घनानंद की प्रेमिका थी सुजान, बोधा की प्रेमिका हो गई सुभान। तो बहुत सारी सिमिलैरिटीज जो हैं किसमें दिखती हैं, बोधा और घनानंद में दिखती हैं। तो ये सामान्य सी चीजें हैं, इन बातों को भी आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। घनानंद और बोधा से दोनों ही रीति मुक्त काव्यधारा के कवि हैं।
एक रहे सुजान के प्रेमी और एक रहे सुभान के प्रेमी, ठीक है। दोनों जो है गणिकाएं थी या वैश्याएं थी, जिनसे दोनों को प्रेम हो गया था और दोनों को ही क्या किया गया था, देश निकाला दे दिया गया था। ये चीज भी इनके बारे में इंपॉर्टेंट है देखना, इसको भी आपको जरूर याद रख लेना है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहां से याद रख लेनी है, इनका सामान्य सा परिचय। रचनाएं बोधा की दोनों ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती हैं। फिर इसके बाद आता है चौथे नंबर पर ठाकुर। ठाकुर कभी बस एक बार पूछी गई है, ये आपको एलटी कमीशन या पीजीटी कमीशन में ही देखना ये वाली इनकी रचनाएं कि ठाकुर ठसक और ठाकुर शतक किसकी रचनाएं रही हैं, तो इनके नाम से ही पता चलता है, इसमें कोई भी ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। हाँ, यहाँ पर आपको सिंपल इतना सा याद रखना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तीन ठाकुरों के बारे में बात की है, असनी वाले ठाकुर या ठाकुर बुंदेलखंडी। तो ध्यान रखना है आपको, ये असनी वाले ठाकुर नहीं बल्कि ठाकुर बुंदेलखंडी रहे हैं, इनको आपने याद रख लेना है। हालांकि तीसरा ठाकुर था असनी वाले पुराने ठाकुर, वो नाम भी इसमें नहीं आता है, लेकिन इन्होंने जो रखा है ये आपको याद रखना है कि जो ठाकुर बुंदेलखंडी थे, ठीक है। इसकी रचनाएं कौन सी थी, एक थी ठाकुर ठसक, एक थी ठाकुर शतक, ठीक है। फिर आता है द्विजदेव। द्विजदेव जो आखिरी नाम रहा, इससे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना कि क्या हो गया, यहाँ पर हमारी रीतिकाल की जो परंपरा थी श्रृंग, ये श्रृंगारिकता वाली, वो यहाँ पर लगभग लगभग समाप्त हो जाती है। इसके बाद कोई भी लेखक जो है वो ऐसा नहीं रहा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर इनकी जो इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं ये भी दोनों आपको याद रखनी है, श्रृंगार बत्तीसी और श्रृंगार लतिका सौरभ, ठीक है। ये नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो रचना से संबंधित अगर देखिए पूछी जाए यहाँ से एक नजर में फिर से, माधवनल कामकंदला सूफी प्रेमाख्यानक काव्य धारा के अंतर्गत भी आएगी, आलम केली ये रचना भी आपको याद रखनी है। तीसरे नंबर पर इश्कलता घनानंद की, विरह लीला भी घनानंद की, फिर बोधा की विरह बारिश और इश्कनामा, मतलब यहां से नीचे सारी याद रखनी है। इन दोनों में आपको थोड़ा सा याद रखने की आपको छूट हो सकती है, लेकिन बाकी रचनाएं आपको याद रखनी पड़ेंगी रीति मुक्त में। संक्षिप्त रूप से रीति मुक्त काव्यधारा इतनी ही है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है।
एक नजर में अगर देखें हम शुक्ल की नजर में इनको, तो याद रखेंगे यहाँ पर घनानंद थे साक्षात रसमूर्ति, ठाकुर थे सच्ची उमंग के कवि, बोधा थे रस उन्मत्त कवि, रस में जो रहने वाले कवि हों। जबकि यहाँ पर आलम थे प्रेमोन्मत्त कवि, ये प्रेम में उन्मत्त रहने वाले थे। एंड द्विजदेव में कहा गया कि ऋतु वर्णन में इनके हृदय का सच्चा जो उल्लास है वो उमड़ पड़ता है। तो अगर संक्षिप्त रूप से रीतिकाल के कवियों को वर्णित किया जाए तो आपको बस ये चीज याद रखनी है यहाँ से, ठीक है। और ऐसा प्रश्न आपको जरूर बन सकता है, देखना, इस चीज को आप जरूर याद रखें, है ना। बहुत ही जरूरी है कि रसमूर्ति किसे कहा गया है, घनानंद को। सच्ची उमंग का कवि किसको कहा गया, ठाकुर को। रसोन्मत्त बोधा और प्रेमोन्मत्त आलम, है ना। ऋतु वर्णन किसने किया, द्विजदेव ने किया। यहाँ पर आपका रीति मुक्त काव्य धारा इसका हो गया है समापन, और इसी के साथ आपका रीति काल भी हो जाता है समाप्त। फिलहाल के लिए इतना ही।